नमस्कार दोस्तों, आप सभी को और आपके अपने परिवार वालों को तथा साथ में प्रदेश की जनता को मेरी ओर से और Kuchaman Online Classes की तरफ से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि अगर reet vigyapti 5 जनवरी तक नहीं आई तो मैं अनशन पर बैठूंगा। ये किसने कहा, क्यों कहा और reet vigyapti में देरी क्यों हो रही है, तो आप अंत तक मेरे साथ बने रहें और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना दोस्तों। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Kuchaman Online Classes पर दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर रहे हैं reet vigyapti में देरी की। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि जो लेवल फेस्ट है उसके अंदर बीएड को शामिल किया जाए या ना किया जाए और राजस्थान जीके के कौन-कौन से पार्ट है जो रीट के अंदर जोड़े जाए, इसी को लेकर समीक्षा चल रही है। इसी को लेकर है जो reet vigyapti है जो दिसंबर अंत के अंदर आने वाली थी उसके अंदर क्या हो रही है दोस्तों, देरी हो रही है। अब बात कर लेते हैं कि किसने कहा अगर 5 जनवरी तक reet vigyapti जारी नहीं की जाती है सरकार के द्वारा तो मैं अनशन पर बैठूंगा। तो दोस्तों राजस्थान बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष है दोस्तों उपेन यादव, उन्होंने आज सुबह ही नववर्ष के पहले दिन ही घोषणा की है कि मैंने कहा था कि दिसंबर महीने में विज्ञप्ति जारी नहीं होती है तो मैं अनशन पर बैठूंगा। आज शाम 5 बजे पाली हूं, कल जालोर, सांचौर, बाड़मेर, फिर जोधपुर हूं और 4 जनवरी को जयपुर लौटूंगा। और यदि सरकार ने 5 जनवरी तक रीट की विज्ञप्ति जारी नहीं की तो मैं 6 जनवरी को सुबह 11 बजे अनशन पर बैठूंगा। तो दोस्तों उपेन यादव कहीं ना कहीं प्रकार से सरकार पर दबाव बनाने का प्रयास कर रहे हैं कि जल्दी से reet vigyapti है वो जारी की जाए, क्योंकि बहुत सारे बेरोजगार साथी हैं जो कम से कम बेरोजगार साथी जो 10 लाख बेरोजगार साथी रीट की तैयारी कर रहे हैं, उनके पास पर्याप्त समय है अभी कि अगर reet vigyapti और तारीख का सही ऐलान हो जाए तो वो तैयारी में लग जाए। क्योंकि दोस्तों पहले भी रीट की बहुत सारी तारीखें हमारे पास आ चुकी है, लेकिन रीट की विज्ञप्ति अभी तक नहीं आई है दोस्तों। इसी को लेकर जो 25 अप्रैल की हमें तारीख दी गई है उसको हम सही नहीं समझ सकते कि सही 25 अप्रैल को ही रीट का एग्जाम है जो होगा या नहीं होगा। इसी को लेकर सरकार पर दबाव बनाने का प्रयास किया जा रहा है कि किसी ना किसी प्रकार से reet vigyapti को जारी करवाया जाए और बेरोजगारी जो बेरोजगार साथी है उनको एक मौका दिया जाए नव वर्ष पर, जो अपनी तैयारी है जो जारी रख रहे हैं लेकिन उसको और बल के साथ तैयारी करें दोस्तों। तो दोस्तों यही था कि उपेन यादव ने ही कहा है कि अगर 5 जनवरी तक reet vigyapti जारी नहीं करती है सरकार तो मैं बैठ जाऊंगा अनशन पर दोस्तों। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी जानकारी सभी मित्र कमेंट करके ज़रूर बताएं और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर से आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।